नमस्का दूस्तो चॉब्सन केरियर में फिर से एक बर आपको बहुत बहुत सागत है तो आज यहां पर मैं बात करूँगा अधार कार्ड से आये हुए रिकॉमेंट के बारे में देखें अधार कार्ड से जोब कोई भी रिकॉमेंट आते हैं तो वो ज्यादा से इंपोर्टन यह ओ है और आदास पोस्ट भी है तो सारे इंफोर्मेशन एक साथ यहां पर मैं डिसकस करने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि जॉब का जो डीटल से जॉब का नोटिविकेशन है सारे इंफोर्मेशन में यहां से आपको डिसकस करूँगा तो वीडिय यह सकते हैं इन ने और रॉत यह सब्सक्षा है तो अद है कियो जो मतलब यूइज जो है वह आध्यार का में मतलब मतलब यू आइडिय पर यू आइडिय आ है तो इसमें आपको जॉब मिलेगा जो और प्लिएन और आइदेन्टीकेशन, और अफ्वर्टी ऑफ इंडिया इसमें आपको जवाम मिलेगा, तो पुल मिलाकर लखनो, उपी में आपको जवाम मिलेगा, 7 VECS है जिनमें Accounts के लिए one post है या पर देख सकते हैं Director के लिए one post है Senior Account Officer के लिए one post है सती सत सीर आप देखेंगे तो Section Officer के लिए three post है Assistant Account Officer के लिए one post है तो ''쿨'' मिलाकर जो post हुए बो सारे Post या पर आपके सामने देखने को मिलेगा एक्सपेंस दोनों यह अप्लाई कर सकते हैं एच लिमिट जो रहेगा वह जेनरल के लिए 56 एर सोबी सी के लिए 59 एस और स्ट के लिए 51 एस तर सिलेक्शन करने का जो प्रोसीड है सिलेक्शन बेस्ट आप देखिए मतलब कुछ एक्जमेंशन होगा उसके मातल से सिलेक्शन हो कोई भी चार्च से नहीं है फ्री आप पॉस्ट है इडिक्शन के बारें बात करतो तो केंडिट को आपको देखिए बीकॉम बीसी बीए चार्टर अकाउंड और कॉस्ट अकाउंट्स एंबी इस तरीके से कुछ पास आउट होना चाहिए क्योंकि आकाउंट्स पोस्ट है स इसका लास्ट रहेगा 27 अक्टोबर उससे पहले आपको अपलाई करना होगा तो कहां से अपलाई करेंगे और किस बेसी से अपलाई करेंगे आपको में दिखा देता हूँ सबसे पहली बात यहां पर जो ठोटे लिटल दिया गये हैं तो आपको एक फॉर्म डाउनलोड करन करना और यहां फेखवन करना तो जहां करना तो टमर्म करना करने के बाद ने सब्क्राइब करहें अजमा करना ओए च्चुका है दो ने मेरे वीडियो कैसाकरा उरत कामट करना और त Information ko मिलते निक्स्ट निया जॉब लेके तब तक लिए अच्छे से रहिए अपने ख्यार लखिए विबाए